एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। Shiba Inu के ऊपर बात करेंगे जिसमें यार जिस टाइप से Shiba Inu ने यहाँ पर रिकवरी दिखाई है तो क्या आने वाले समय में ये ट्वेंटी के लेवल को पार कर जाएगा। और इसके अलावा यार और भी कई न्यूज़ मार्केट में आई है जो मीम सिक्कों को लेकर भी न्यूज़ निकल रही है और दूसरी और भी बड़ी अपडेट यहाँ पर है। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। देखिए सबसे पहले अगर हम Shiba Inu को लेकर चले तो Shiba Inu अभी 19 के लेवल पर आ चुका है। छः परसेंट के लगभग की 24 घंटे में यहाँ पर बढ़त हुई और सबसे कमाल की चीज़ है वॉल्यूम देखिए यहाँ पर 131% पंप हुआ है, क्योंकि यहाँ पर बिटकॉइन ने अच्छा खासा पंप दिखाया है। तिरसठ परसेंट तक मार तिरसठ हज़ार डॉलर से ऊपर मार्केट आ चुका है और एक टाइम पैंसठ हज़ार के लेवल को भी टच कर गया था मार्केट देर रात को, लेकिन फिर मार्केट थोड़ा सा नीचे यहाँ पर जाता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पर इसी बात को लेकर लोग ज़्यादा उत्साहित है कि क्या यार अब जो कि यहाँ से बिटकॉइन ने सत्तावन हज़ार से सफ़र तय किया था और यहाँ से बढ़ते बढ़ते पिछले सात दिन में चौंसठ हज़ार के लेवल को टच कर दिया, तो क्या यहाँ से बहुत आगे जाने की तैयारी कर रहा है या फिर कोई सा भी बैरियर इसको आ जाएगा। अगर आप देखें तो यहाँ पर जो बैरियर बन रहा था ये टूट चुका है, ठीक है, तिरसठ हज़ार का और पैंसठ हज़ार को टच कर दिया है मार्केट ने, यानी कि ये बैरियर टूट चुका है तो और ज़्यादा इसमें बढ़त आने के आसार लग रहे हैं, क्योंकि बिटकॉइन ने अपना बैरियर तोड़ा है तो ऑब्वियसली और ज़्यादा बाइंग होगी तो मार्केट के पंप होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ रहे हैं। इसी बीच अगर यहाँ पर एक न्यूज़ निकल कर आई है जहाँ पर 50% अगर यहाँ पर जो मेजर बैरियर लाभ के लिए जो है अगर वो बाधाएं पार कर लेता है तो एक बड़े पंप के हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और इस परिदृश्य में Shiba 50% तक का जो लक्ष्य है वो अचीव कर सकता है। ओवरऑल अगर हम देखें अभी के टारगेट्स के हिसाब से तो Shiba Inu ने आ, सात दिन के अगर ग्राफ देखें तो 15% तक ये बढ़त हो चुकी है पिछले सात दिन में। अब ये बढ़त सीधे 50% के पार जाने के आसार यहाँ पर कहे जा रहे हैं। तो अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि जो प्रतिरोध था, रेजिस्टेंस था, उसको शिबा ने पार कर लिया है और कहीं ना कहीं अभी और भी कई रेजिस्टेंस यहाँ पर जो है आना बाकी है। Shiba Inu ने पिछले 24 घंटे में जिस टाइप से बढ़त बनाई है वो 17 का लेवल पर कारोबार करते करते ऊपर निकल गया है और लगातार ये बढ़त बना रहा है। तो यहाँ पर यही है कि पॉजिटिव मोमेंटम यहाँ पर बना हुआ है जो आने वाले समय में एक बड़े ऊपर पंप के लिए बन रहा है। और इसके अलावा कहा गया है कि शिबा को लगभग तीन सप्ताह के उच्च स्तर पर यहाँ से पहुँचने के आसार है, जिसमें जो बुल है वो कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस स्तरों को पार कर सकता है और 50% तक का पंप यहाँ पर निकाल सकता है। लेकिन इन सब के बीच जो सबसे बड़ी बाधा है वो है चार सौ बाईस ट्रिलियन शिबा टोकन।
ये क्रिटिकल यहाँ पर बना हुआ है। अगर हम यहाँ पर देखें तो अभी जो लेवल है शिबा का वो इस लेवल पर है जहाँ पर लगभग 36,730 अकाउंट्स है जिनके पास 422 ट्रिलियन शिबा टोकन है और इन लोगों ने 18 और 17 के लेवल पर बाय किया है। इस लेवल पर इन्होंने बाय किया है, एवरेज 18 है इनका। इस लिहाज से शिबा में सबसे बड़ी बाधा यही बन रहा है और इन पर्याप्त पतों को अगर ये बेचने की कोशिश नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं मार्केट में एक और बूस्ट आने के आसार बन रहे हैं। हालांकि यहाँ भी बताया गया है कि ये बेचने की कोशिश कर सकते हैं और जिससे मार्केट यहाँ से जो है क्रैश हो सकता है, लेकिन अगर ये नहीं सेल करते हैं तो मार्केट मोमेंटम बनाते बनाते ऊपर के रेंज निकाल सकता है। दूसरी ओर यदि इस सीमा को शिबा धारक बेचने का निर्णय नहीं लेते हैं तो तेज गति की शुरुआत जो है हो सकती है और आगे शिबा के लिए कई आधारशिला यहाँ पर रखी जा सकती है। लेकिन इन सबके पीछे डिपेंड जो है बिटकॉइन है। अगर बिटकॉइन यहाँ से टूटता है, जैसा कि हर बार देखने में आया है कि मार्केट एक लेवल पर जाने के बाद वापस टूट जाता है, तो अगर टूटता है तो फिर तो उम्मीद बेकार है शिबा से भी। लेकिन अगर shiba inu यहाँ पर नहीं टूटता है तो एक अच्छी बढ़त यहाँ पर बन सकती है। हालांकि देखो यहाँ से अगर हम देखें तो ये फरवरी से ही यही माहौल चल रहा है, ठीक है, मार्च से, सॉरी मार्च से यही सेंटिमेंट चल रहा है। ऊपर जाता है प्राइस सत्तर कर, फिर पैंसठ साठ पर आ जाता है, फिर सत्तर पर जाता है, फिर साठ पर आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर ये बड़ी गिरावट हुई थी, एक बार सत्तर पर आने के बाद चौंसठ हज़ार तक चले गए था मार्केट। उसके बाद वापस रिकवरी करी है, अब तिरसठ चौंसठ पैंसठ तक पहुँच गया है। क्या ये सत्तर तक पहुँचेगा और क्या सत्तर को भी पार करेगा? ये दो का यहाँ पर चीज़ें हैं जो कि अभी इसका जवाब किसी के पास नहीं है, ठीक है। और क्या यहीं से पैंसठ से ही नीचे चले जाएगा? यहाँ तो अभी नहीं लग रहा है कि पैंसठ से नीचे जाए, क्योंकि ऑलरेडी सात दिन के उस ग्राफ में इसने जो है अपना रेजिस्टेंस यहाँ पर जो है तोड़ दिया है। तो उस कारण से अगर एक महीने का रेजिस्टेंस देखें तो ये तोड़ दिया है, जिससे ऊपर जाने के ज़्यादा संकेत मिल रहे हैं। तो इन सभी की वृद्धि कहीं ना कहीं बाज़ार के ऊपर पूरा तरीके से इफेक्टिव करेगी और कहीं ना कहीं लहर जो बनी है वो अगर सही सटीक होती है और बिटकॉइन अच्छा रुझान देता है तो पूरे मार्केट को इसका फ़ायदा होगा। और मैंने कहा है कि यार मार्केट को इसका बेनिफिट कैसे होता है यहाँ पर ज़रा देख लीजिए। अगर यहाँ पर आप XRP को ज़रा थोड़ा सा देखिए, जिस टाइप से XRP ने अचानक से पंप दिया है वो देखने लायक है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर देखें तो 136 मिलियन XRP पिछले तीन घंटे में जो घटनाएं घटित हुई है वो सवा बहुत ज़्यादा बड़े सवाल खड़े करती है XRP को लेकर। क्योंकि अगर हम यहाँ पर नीचे देखेंगे तो XRP में एक मोमेंटम ऑन चेन डेटा से मालूम पड़ा है कि ट्रांजेक्शन बड़ी मात्रा में हुए हैं तीन घंटे में, और बड़ी व्हील्स ने यहाँ पर बड़ी मात्रा में शिबा टोकन को ट्रांसफ़र किए हैं।
अब ये अगर हम ट्रांसफ़र की बात करें कि ये ट्रांसफ़र कहाँ पर हुए हैं, तो यहाँ पर बताया गया है कि बाइनेंस से ट्रांसफ़र हुए हैं और लगभग 136 मिलियन कॉइन मूव किए गए हैं पिछले 20 घंटे में, और बाइनेंस से सेफ वॉलेट में ये ट्रांसफ़र किए गए हैं। ठीक है, तो ये घटना XRP में बड़े सवाल खड़ी करती है, क्योंकि XRP अभी तक कोई ख़ास प्रदर्शन नहीं कर रहा था, लेकिन ये अचानक से जो मोमेंटम आया है, तो अगर आप देखेंगे XRP में सात दिन का लेवल यहाँ पर खुल जाए तो देखिए यहाँ से प्राइस पंप हुई है 43.43 डॉलर से बढ़ते बढ़ते सीधे हाईएस्ट लेवल पर पहुँची थी छप्पन तक, पॉइंट छप्पन तक। ठीक है, और यहाँ से एक बड़ी रैली आई है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि XRP जो काफ़ी समय से एक तरीके से सुसुप्त अवस्था सोया हुआ था, अब जागा है, और क्या वापस इसमें व्हील्स एक्टिव होगी तो इसके प्राइस बढ़ना चालू होंगे और ये आगे बड़े प्रॉफिट बना सकता है। क्योंकि अगर हम देखें एक महीने का ग्राफ तो देखिए अच्छा खासा पंप हुआ है, और एक साल के ग्राफ को अगर देखें तो अभी भी इसने जो रैली है वो यहाँ से बनाने का प्रयास करा है। तो क्या ये यहाँ से बढ़ते बढ़ते सत्तर के लेवल पर आएगा? क्योंकि अक्सर देखा गया है साल भर का हमेशा इसी टाइप का जो है जो ये चार्ट बनाने का प्रयास किया है। तो एक बार पंप डंप होता है, फिर पंप हो जाता है, फिर डंप होता है, फिर सत्तर के लेवल पर आ जाता है। इस बार ज़्यादा डंप हुआ है, अब क्या वापस सत्तर के लेवल पर आएगा? और अगर आता है तो ये XRP की बड़ी जीत होगी। तीसरी न्यूज़ अगर हम देखें तो यहाँ पर बताया गया है शिबा डोज और मीम कॉइन रिकवरी करने के अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट देने की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो मार्केट, एक मिनट इसको हटाता हूँ मैं, यहाँ पर अगर हम मार्केट मीम टोकन का देखें तो मीम टोकन में ज़बरदस्त बढ़त यहाँ पर देखने को मिल रही है और सभी मीम टोकन अच्छा खासा पंप कर रहे हैं। और जैसा कि देखने में आया है कि जब भी बिटकॉइन बढ़ता है तो मीम टोकन में ज़्यादा ही कुछ बढ़त आ जाती है। और अगर मार्केट कैप देखेंगे तो कितना बड़ा इंक्रीज़ हुआ है और ट्रेडिंग वॉल्यूम भी नीचे डाउन जाने के बाद यहाँ से रिकवर हुआ है। अब यहाँ पर एक चीज़ ये है मीम टोकन में कि ये जो बैरियर है इस लेवल को अगर क्रॉस कर गया तो मीम टोकन में बहुत बूस्ट आ सकता है। और फिर से वही चीज़ बन रही है कि अगर पिछले सात दिन का ग्राफ देखोगे तो डोज कॉइन तेरह परसेंट, शिबा चौदह, पेपे छब्बीस, डॉग छः और बोंक डॉग छब्बीस और बोंक तो कुछ नहीं बढ़ा, फ्लो की छब्बीस परसेंट, ये बढ़त हो रही है मार्केट में। अब आप देखो पूरे क्रिप्टो मार्केट की तुलना में मीम टोकन में ज़बरदस्त यहाँ पर उछाल आया है। तो मीम टोकन को अभी भी लोग यहाँ पर पसंद कर रहे हैं और मीम टोकन में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आ रहा है अन्य की तुलना में। ठीक है, भले ही वो टॉप के क्रिप्टो करेंसी है मार्केट में, लेकिन उनमें ऐसा पंप नहीं आ रहा है जितना मीम टोकन में आ रहा है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर देखें तो एक चीज़ गौर करने वाली बात यह है कि जैसे कि नीचे अगर इस कैटेगरी में देखें तो सोलाना इकोसिस्टम के कॉइन आ रहे हैं, उसके बाद एआई आ रहे हैं, उसके बाद गेमिंग और फिर आरडब्ल्यूए। लेकिन सबसे पहले मीम टोकन से पहले ये जो रे हाइपोटेटेक्स करके है, ये सबसे पहले नंबर पर है। और मैं इसको नोट कर रहा हूँ कि काफ़ी समय से इस कैटेगरी के जो कॉइन है नंबर वन पर चल रहे हैं। तो अब देखिए इसने मीम टोकन को भी बीट कर दिया है और नंबर वन पर आ चुका है। तो इसके जो कॉइन है वो ज़रा आप देख लीजिए। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो इसके ऊपर बनाऊंगा, अगर आप कमेंट्स में करते हैं कि यार ये किस टाइप की कैटेगरी है, इसमें कौन से कॉइन आते हैं, तो मैं बता दूंगा आपको। बट ये कैटेगरी सबसे ज़्यादा टॉप पर चल रही है कॉइन के मामले में। I hope video enjoy किया होगा। मिलते हैं नई वीडियो में। नमस्कार। अपना ओपिनियन कमेंट्स में ज़रूर लिखिए।